Hello student, carboxylic acid. Carboxylic acid में हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में एक बार आई I T और NEET दोनों में आ चुका है और आने के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। यहाँ पर रिपीट क्वेश्चन ज़्यादा होता है। तो क्या होगा, reactivity order of carboxylic acid derivative. हम आपको कैसे कॉन्सेप्ट सिखाएंगे, किसका रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होता है, किसका कम होता है, आपके एग्जाम में जिस तरह आता है मैं आपको उसी तरह डिस्क्राइब करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम reactivity order of carboxylic acid derivative. सबसे पहले हम आपको ऑर्डर लिख के बताते हैं। देखिए यहाँ पर Reactivity order, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में आर ओ लिख सकते हैं। Reactivity order सबसे ज़्यादा किसका होगा? सबसे ज़्यादा किसका होगा? एसिड क्लोराइड का। सबसे ज़्यादा किसका होगा? Acid chloride. Acid chloride. Acid chloride बाद किसका होगा? Acid anhydride. Acid anhydride. Acid anhydride बाद किसका होगा? एस्टर। और एस्टर बाद किसका होगा? एमाइड। सबसे कम किसका होगा? एमाइड। यदि आपसे यही हमारा क्या लिखा है, Reactivity order of carboxylic acid derivative, सबसे ज्यादा किसका होगा? Acid chloride. इसके बाद सेकंड में एसिड एनहाइड्राइड, फिर इसके बाद एस्टर, सबसे लास्ट सबसे कम किसका होगा? एमाइड का। सबसे ज्यादा मैक्सिमम एसिड डेरिवेटिव सबसे ज्यादा किसका होगा? एसिड क्लोराइड का। और मिनिमम सबसे कम होगा एमाइड का। यदि आपसे पूछा जाए किसका रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगा, चार ऑप्शन दे दिया जाए वन टू थ्री फोर, तो सबसे ज्यादा किसका होगा? एसिड क्लोराइड, सेकंड में एसिड एनहाइड्राइड, थर्ड में एस्टर और फोर्थ में एमाइड। एमाइड का सबसे कम होगा रिएक्टिविटी। चलिए हम आपको एक एक आइडेंटिफाई करवाते हैं। देखिए acid chloride, acid anhydride, ester, amide कैसे लिखेंगे हम इसको। एक हम आपको जनरल बता दिए, आप लर्न इसी तरह करेंगे। अभी हम आपको बताएंगे। देखिए फर्स्ट हमने क्या बताया था, acid chloride R C O C L, R C O C L, ये हमारा क्या लिखा है? Acid chloride. इसमें आपको एग्जाम्पल गिवन हो सकता है आर के स्थान पे C H three C O C L, ये हमारा क्या लिखा है? Acetyl chloride. Second अभी हमने बताया था acid anhydride R C O O C O R, ये हमारा क्या लिखा है, एसिड एनहाइड्राइड। और एसिड एनहाइड्राइड आपके एग्जाम में किस तरह लिखा हो सकता है, C H three C O O C O C H three, ये हमारा क्या लिखा है, एसिड एनहाइड्राइड। और थर्ड हमने क्या बताया था, ester, R C O R C O O R, इसे हम क्या कहेंगे, एस्टर, इसे हम क्या कहेंगे, एस्टर। और एस्टर कैसे हम लिख सकते हैं, C H three C O O, यहाँ पर हम कुछ भी ले सकते हैं, सी एच थ्री या सी टू एच फाइव कुछ भी लिख सकते हैं, या आपको यहाँ पर सी एच थ्री भी लिखा हो या सी टू एच फाइव, ये हमारा एस्टर हो गया। और फोर्थ हमारा क्या बताया था, amide, R C O N H two, R C O N H two, इसे हम क्या कहेंगे, एमाइड कहेंगे। ये हमारा क्या लिखा है, एमाइड। और एमाइड में कुछ भी आपको गिवन हो सकता है, C H three C O N H two. अभी हमने आपको बताया था सबसे ज्यादा Reactivity order किसका होगा, देखिए सबसे ज्यादा किसका होगा, फर्स्ट वाले सबसे ज्यादा होगा, then second, then third. Reactivity order यदि आपसे पूछा जाए सबसे ज्यादा फर्स्ट का होगा, फर्स्ट के बाद सेकंड, सेकंड के बाद थर्ड, थर्ड बाद फोर्थ। देखिए आपके एग्जाम में किस तरह भी क्वेश्चन गिवन हो, कैसे भी घुमा फिरा क्वेश्चन दें, सबसे पहले किसका होगा, एसिड क्लोराइड, फिर एसिड एनहाइड्राइड, फिर एस्टर, फिर एमाइड। ये हमारा क्या लिखा है, acid chloride R C O C L. या तो आपके आपके एग्जाम में नॉर्मल से भी दे सकते हैं इस तरह R C O C L, या ना आपको आर के स्थान पे सी एच थ्री भी लिखा हो सकता है। आर के स्थान पे हमने क्या लिया, सी एच थ्री। या आपको क्या गिवन है, एसिड एनहाइड्राइड, एसिड एनहाइड्राइड का फार्मूला हमारा ये होगा और आर के स्थान पे हमने ए ले लिया। थर्ड हमारा क्या लिखा है, ester, R C O O R ester, R R के स्थान पे हमने ए ले लिया। और क्या लिखा हमारा फोर्थ हमारा क्या लिखा है, एमाइड, are के स्थान पे हमने क्या लिया, C H three. One two three four. यदि आपसे Reactivity order पूछा जाए, सबसे ज्यादा reactivity first, then second, then third, then fourth. Fourth का सबसे मिनिमम Reactivity order होगा और क्या होगा, फर्स्ट का Reactivity order सबसे ज्यादा होगा। देखिए आपके एग्जाम में इस तरह भी पूछा जा सकता है, आपके एग्जाम में इस तरह भी पूछा जा सकता है। जैसे आपके एग्जाम में पूछा गया, मैं आपको कई तरीके से बता दिया हूँ, आपको जैसे एग्जाम में पूछा जाए आप एक मिनट के अंदर बता सकते हैं Reactivity order, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इसलिए हमने कई तरीके में बताया था। चलिए आपको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे next method of preparation of carboxylic.